केंद्रीय सरकार ने अब 118 चाइनीज मोबाइल एप्स को बैन कर दिया है। उनमें pubg जैसा ऐप भी शामिल है। अगर आप एक टाइमलाइन के दृष्टिकोण से देखें, कुछ महीने पहले पहला आक्रमण हुआ था जहां पे 59 चाइनीज एप्स को बैन कर दिया गया था। बीच में एक छोटा आक्रमण रहा जहां पर जो पैरामिलिट्री फोर्सेस थी वहां पर बोला गया कि आप 89 एप्स को इस्तेमाल नहीं करेंगे, उनको बैन कर दिया गया है आर्मी में 15 जुलाई से। और अब 2 सितंबर 2020 को ये दूसरा बड़ा आक्रमण भारतीय सरकार ने किया है इन ऐप्स के ऊपर। और जब इन 118 ऐप्स को बैन किया है तो ये जो बैनिंग ऑर्डर है, ब्लॉकिंग ऑर्डर, वो सेक्शन 69A के तहत भारत के सूचना प्रौद्योगिकी एक्ट के तहत पास किए गए हैं, क्योंकि सरकार के अनुसार ये जो मोबाइल ऐप्स हैं कहीं ना कहीं भारत की प्रभुता, अखंडता, सुरक्षा पर नकारात्मक प्रतिकूल प्रभाव रखते हैं। अब ध्यान से देखा जाए तो मुझे लगता है कि जब जब आपके यहाँ टेंशन्स बॉर्डर पर बढ़ेंगी तब तब इस तरह की घटनाएं भी आती रहेंगी। ये एक ट्रेंड सा नजर आ रहा है। और वैसे भी जब सरकार ने ये 118 मोबाइल ऐप्स को बैन किया है तो मुख्य उद्देश्य यही है कि भारत की जो प्रभुता, अखंडता और सुरक्षा है उसको हम सबल रूप से पूरी तरीके से सुरक्षित रख सकें। क्यों? क्योंकि आज भारत नहीं चाहता कि भारत एक लीकिंग इकोसिस्टम बन जाए।
डाउनलोड करें अमर उजाला ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।